Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. Friends आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ लौकी का एकदम डिफरेंट रायता, और जो मैंने इसमें तड़का लगाया है वो एकदम डिफरेंट है और बहुत ही यूनिक है और बहुत ही अच्छा है। उससे ये खाने में रायता बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स मैंने इसको navratri के व्रत के लिए या किसी भी ऐसे व्रत के लिए बनाया है जो कि आप, जिसमें कि आप अन्न नहीं खाते हो, तो आप इसे किसी व्रत में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें सारे सामान वही डाले हैं जो व्रत में खाए जाते हैं। मैंने इसमें नमक भी सेंधा का यूज़ किया है। और कुछ लोग लौकी नहीं खाते तो आप इसे व्रत में ना खाएं, वरना ये व्रत में खाने वाला रायता है। तो चलिए बिना देर करे शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैंने लिया है एक बाउल में दही और ये मैंने लिया लौकी। मैं इसको छील लेती हूँ और इसके बाद इसको अच्छी तरह धोकर घिस लेती हूँ। मैंने इसको अच्छी तरह धो लिया है, अब मैं इसको घिस लेती हूँ। आपको जितनी लौकी चाहिए हो आप उतनी ही घिसें और उतनी ही बॉईल करें, और साथ ही साथ ही आप घिसें, नहीं तो ये काली हो जाती है। मुझे एक ही बाउल बनाना है तो उस हिसाब से मुझे ये बहुत रहेगा। मैं थोड़ा सा और घिस लेती हूँ, कभी कम ना रह जाए, क्योंकि हमें इसे बॉईल करना है। मैंने इसको घिस लिया है, अब हम इसको बॉईल करेंगे। आप चाहे तो इसमें कुकर में एक सीटी लगा सकते हैं, उसमें भी ये बहुत आराम से उबल जाता है, लेकिन मैं इसको खुला उबालती हूँ। उसके लिए मैंने लिया एक फ्राई पैन, मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी और गैस जला देती हूँ और ये मैं इसमें छोड़ दूँगी। अब मैं इसे लगभग पाँच मिनट के लिए ढककर रख दूँगी। अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रख देती हूँ। पाँच मिनट बाद ये अच्छी तरह बॉयल हो जाएगी। फ्रेंड्स मेरी लौकी तो गल चुकी है, ये आप इसे उठाकर ऐसे देख सकते हैं। ये देखिए आराम से टूट रही है, ये मेरी गल चुकी है। अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी, क्योंकि यदि मैं इसको गर्म को दही में डालूंगी तो दही भी गर्म हो जाएगी और वो फट भी जाएगी और वो अच्छी भी नहीं लगेगी। दही तो हमेशा ठंडी ही अच्छी लगती है। अब मैं इसको ठंडा होने के बाद निचोड़ लूँगी। फ्रेंड्स लौकी मेरी इतने ठंडी हो रही है, इतने हम लोग इस दही को फेंट लेते हैं। आप जब भी रायता बनाएं दही को बिना फेंटे ना बनाएं। दही कभी भी फटी फटी अच्छी नहीं लगती है। आप रायता किसी भी चीज़ का बनाएं तो देखिए ऐसे बनाएं, ये कितना प्लेन और सॉफ्ट रायता होता है। दही हमारी प्लेन हो चुकी है। अब मैं इसको लौकी को निचोड़ लेती हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग लौकी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसको इस तरह खोल खोल कर सारे में डाल देंगे। लौकी मैंने इसमें डाल ली है, मेरे हिसाब से ये बहुत है। आप चाहें तो अपने रायते में इससे ज़्यादा लौकी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से ये एकदम परफेक्ट है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। ये मैंने सेंधा नमक डाला है, जिसे आप व्रत में यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो बिना व्रत के भी ये रायता बना के खा सकते हैं। मैंने डाली है लाल मिर्च, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा पुदीना पिसा हुआ, ये मैंने घर में ही पीस कर तैयार किया हुआ है, थोड़ी सी काली मिर्च। अब मैंने डाला है थोड़ा सा हरा धनिया और बहुत ही बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बहुत बारीक काटी हुई है जो सिर्फ मुंह में आएगी। अब फ्रेंड्स हम लोग इसका तड़का तैयार करते हैं।
उसके लिए मैंने एक करछी ली है, उसमें मैं डाल रही हूँ बहुत थोड़ा सा देसी घी, बहुत ही थोड़ा सा डालना है जिससे कि हमें सिर्फ उसमें ज़ीरा भूनना है। घी मेरा हो चुका है, अब मैंने डाला इसमें ज़ीरा और ये मैंने डाला है हींग। हींग मेरा बहुत ही बारीक पिसा हुआ है, आप जब भी रायता बनाएं उसमें एकदम पिसा हुआ ही डालें। अब आप देखेंगे ये तड़का कितना अच्छा लगेगा। Friends मेरा तड़का तैयार हो चुका है। अब आप एक प्लेट हाथ में लें और इसको इसमें रख के एकदम ऐसे ढक दें। Friends मेरा ये तड़के वाला रायता एकदम तैयार है। आप मेरे बताए अनुसार इस लौकी के रायते को बनाएं और इसी तरीके से इसमें तड़का लगाएं तो आपका रायता बहुत अच्छा बनेगा। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपका रायता मेरे बताए अनुसार कैसा बना। Friends यदि आप मेरी वीडियो को पसंद करते हैं तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच जाए। Thanks for watching.